नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों आधार कार्ड का enrollment ID number और एसआर नंबर को हम कैसे निकाल सकते हैं। यानी कहने के मतलब यही कि अगर आप आधार कार्ड में किसी भी प्रकार के अपडेट करवाए हैं या फिर न्यू आधार कार्ड बनवाए हैं और उसका आप स्टेटस को ट्रैक करना चाहते हैं और स्टेटस ट्रैक करने के लिए आपके पास enrollment ID number और एसआर नंबर नहीं है, तो आप कैसे निकाल सकते हैं enrollment ID number को और एसआर नंबर को। तो दोस्तों निकालने के लिए इस वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है। इस वीडियो में पूरी डिटेल्स में आपको स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाला हूं, इसलिए इस वीडियो के अंत तक आपको बने रहना है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले अपना किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है और ब्राउजर में आपको टाइप करना है UIDAI। उसके बाद सर्च के बटन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों सबसे ऊपर में जो लिंक दिख रहा है UIDAI, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा चेक आधार स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का न्यू ऑफिशियल वेबसाइट इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाएगा check enrolment and update status, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से यहाँ पे ओपन हो जाता है और दोस्तों यहाँ से आप आधार कार्ड का स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों स्टेटस ट्रैक करने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है, दो ऑप्शन से आप स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन में यहाँ पे दिया गया है enrollment ID number डालकर आप आधार कार्ड का स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है कि एसआर नंबर डालकर अपना आधार कार्ड का स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम आपको क्लियर कर देते हैं कि enrollment ID number आपके पास कब होता है और एसआर नंबर आपके पास कब होता है। तो दोस्तों यहाँ पे हम आपको बतला देते हैं कि enrollment ID number जो है कि जब आप आधार सेवा केंद्र में जाते हैं और वहां पे जाकर किसी भी प्रकार के आधार कार्ड में अपडेट करवाते हैं या फिर न्यू आधार कार्ड बनवाते हैं तो दोस्तों आपको एक enrollment ID number दिया जाता है और उस enrollment ID number से स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है एसआर नंबर, यानी अगर आप आधार कार्ड में ऑनलाइन खुद से घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से चेंज करते हैं या अपडेट करते हैं आधार कार्ड में, तो दोस्तों आपको एक एसआर नंबर दिया जाता है जिससे आप एसआर नंबर डालकर आप आधार कार्ड का स्टेटस को ट्रैक कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बताते हैं कि ये दोनों नंबर जो है कि enrollment ID number और एस आर नंबर दोनों आपके पास नहीं है, दोनों को दोनों खो गया, यानी दोनों को दोनों भुला गया, तो आप जो है कि आधार कार्ड का स्टेटस को कैसे ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बतलाने वाला हूं enrollment ID number को कैसे निकालना है और एस आर नंबर को कैसे निकालना है। तो निकालने के लिए दोस्तों सिंपल से आपको बैक हो जाना है। इस प्रकार से सबसे पहले होम पेज पर चले आना है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले हम निकालने वाला हूँ enrollment ID number. तो enrollment ID number निकालने के लिए दोस्तों सबसे पहले इस प्रकार से आपको नीचे आना है, इस प्रकार से नीचे आना है। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा रेट रिव्यू, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार का एक पेज यहाँ पे ओपन हो जाता है। सबसे पहले आपको enrollment ID जो दिख रहा है इसको आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों इस बॉक्स में जो भी आपके आधार कार्ड पे नाम था उस नाम को इस बॉक्स में आपको टाइप करना है। उसके बाद दोस्तों जो भी आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक था उस नंबर को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। अगर ये मोबाइल नंबर जो है कि आपके पास नहीं है, किसी प्रकार से खो जाता है, और अगर आपके आधार कार्ड में ईमेल आईडी लिंक है तो दोस्तों यहाँ पे ईमेल आईडी भी डालकर आप काम चला सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो भी आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में आपको टाइप कर देना है। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए दोस्तों सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से आपको enrollment ID number जो कि आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाता है। और दोस्तों आपके साथ जो भी आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर भी एक enrollment ID number को सेंड कर दिया जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से enrollment ID को आप निकाल सकते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि एस आर नंबर को हम कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों एस आर नंबर निकालने के लिए सिंपल से आपको क्या करना होगा, लॉगिन के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों अगला पेज है इस प्रकार से ओपन हो जाता है। सबसे पहले क्या करना होगा, इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को टाइप कर देना है। उसके बाद इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में टाइप कर देना है। उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है, उस ओटीपी को इस बॉक्स में टाइप कर देना। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन होने के बाद दोस्तों इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। सबसे पहले इस प्रकार से आपको नीचे आना है और दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा पेमेंट हिस्ट्री, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। और दोस्तों यहाँ पे देखिए जितना भी आधार कार्ड में आप अपडेट किए होंगे इस प्रकार से यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। दोस्तों एस आर नंबर निकालने के लिए दोस्तों सिंपल से आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिल जाएगा।
क्या करना होगा, सबसे पहले आपको व्यू के ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए डिटेल्स यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल जाता है। तो सबसे पहले एस आर नंबर निकालना था, एस आर नंबर से स्टेटस को ट्रैक करना था। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए आपका एस आर नंबर इस प्रकार से निकल जाता है और इस नंबर से आप स्टेटस को बहुत आसान तरीका से ट्रैक कर सकते हैं कि मेरा स्टेटस क्या है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप enrollment ID number और एस आर नंबर को निकाल सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।